उद्यपूर में गुमने वाली जो पहली जगे है वो है फतेसागर्जील यहाँ पर आकर आप अपनी चुटियां मना सकते हैं वैसे तो इस फतेसागर्जील में पूरे 12 महीने पानी रहता है लेकिन मौनसून के टाइम में यह जील ओवरफलो हो जाती है जिसका नजारा बिलकुल अलग रहेगा देखिए यह उद्यपूर की फतेसागर्जील है और इ देखिए उद्यपूर की यह फतेसागर्जील उद्यपूर मेंन सिटी के अंदर है इस जील के साथ साथ आप यहाँ के मौसम का भी नजारा ले सकते हैं बॉनसून के टाइम में इस जील के अंदर आप स्पीड बोट से बोटिंग करते हुए भी संसेट का भी नजारा ले सक सकते हैं और साथ में आप इस जील के अंदर बने हुए फांटेन को भी देख सकते हैं जो की एक जबरदस्त नजा रहा होता है अपने आप में इस जील की पाल पर भी काफी लोग आते हैं मॉनिंग वो करते हैं तो आपको नजरांगा इसी उदेपूर सिटी के अंदर दूसरी लोकेशन है सवरूप सागर बांध यानि सवरूप सागर डेम जो कि मैं आपको बता दूँ उस्ताद लक्षमन सिंग पहलमान पुल के उपर ही ये डेम बना हुआ है लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये मौनसून के टाइम में ही इसके गेट खोले जाते हैं और कुछ इस तरह का नजारा आपको देखने को मिलता है अगर सेप्टेमबर या अक्टूबर मन्त के अंदर और ये सवरूप सागर बांध एक्चली फते सागर जील से जस्ट आदा किलोमेटर पहले है आप जब भी फते सागर जील को आवरफलो होत हुए देखें तो इस सवर नदी को देखने का भी एक अलग ही नजारा है उसकी वज़े ये है कि इस नदी पर कुछ इस तरह का व्यूव आपको मोंसुन के टाइम में देखने को मिलता है और इस नदी का नाम है आयड नदी देखिए इस नदी में सवरूप सागर डेम का भी पानी आता है और फते सिर्फ और सिर्फ मोंसुन के टाइम में ही आपको देखनी चाहिए अदरवाइस आपको बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा देखिए आप जब भी उद्यपूर प्लान करें तो अगस्त मन्त सेप्टम्र मन्त अक्टूबर या नमंबर मन्त के अंदर तो आप एक बार रायता हिल्स को जरूर देखें जो कि उद्यपूर से लगभग 15 से 18 किलोमिटर के डिस्टेंस पर है यहाँ पर आपको मोसम कुछ इस तरह से दिखाई देगा यानि कि बादल बिल्कुल हिल्स के ऊपर आ जाते हैं और आपको जुलाई मन्त में ही या अगस्त मन्त में ही फोग जैस जमीन पर देखने को मिलता है इस जगे पर आपको चारो तरफ अरावली की पहाडियां एकदम हरी भरी नजर आएंगी और जिग जैक रास्ता भी आपको नजर आएगा मौन्सुन के टाइम में कुछ इस तरह का व्यू बनता है लेकिन जब भी आप आए आप अपने साधन क करें या तो आपके पास प्लच होनी चाहिए या फिर चाहिए जैसे आप रायता हिल्य की तरफ आते हैं तो मैं आपको बता दूं अरावली की पहाडिय będą को जिग जग रास्ते को क्रोस करने के बाद आपको रायता हिल्यों के टोप पर आना है जहां पर आपको 3-4 दुक आन और वहां के नजारे को भी देख सकते हैं मौनसून के टाइम में यह सारी अरावली की पाड़ियां हैं जहां पर आप पैदल ट्रेकिंग कर सकते हैं पहाडों के नजारे ले सकते हैं और यहां पर मौनसून के टाइम में छोटे मोटे जर्ने भी स्टार्ट हो जाते हैं नदिय जहां पर आपको अलसीगर्ड का जहरना भी देखना बहुत ज्यादा जरूरी है यह जहरना मौनसून के टाइम में ही ओवरफलो होकर आपको दिखाई देगा और साथ में आप ट्रेकिंग कर सकते हैं यहां पर आप जहरने के व्यू ले सकते हैं और यहां पर आप पिकनिक भी मना सकते हैं देखिए रास्ता कुछ इस तरह सा रेता है दोस्तों के साथ आएं तो आप बाहर खाना वाना बना कर पिकनिक भी मना सकते हैं सेलिबरेट कर सकते हैं मौनसून में पानी ज्यादा आने से नदिया और जहरने स्टार्ट हो जाते हैं इसलिए यहां पर अलसीगर् पर आप अलसीगर्ड के टॉप से भी नीचे का नजारा और जहरने वगरा देख सकते हैं अब जो नेक्स्ट लोकेशन है वो है चांदनी विलेज देखिए यह जो व्यू देख रहे हैं यह चांदनी विलेज का है जहां पर मौनसून के टाइम में नदियां स्टार्ट हो च होती हैं यहां पर उची उची अरावली की पहाड़ियां सीधे आसमान को चूती हैं बादलों से टकराती हैं और यहां पर नदियों का बहाव भी बहुत तेज हो जाता है यहां पर काफी अच्छी लोकेशन है जहां पर आप एकदम ऑवरफ्लो के नजारे भी ले सकते हैं अब जो नेक्स्ट लोकेशन है वो है बनास नदी का देखिए मैं आपको बता दूँ उद्यपूर से लगबग 45 किलोमेटर की डिस्टेंस पे है बनास नदी हम लोग नदी के अंदर कम से कम 2-3 गंटे न आये हैं और फूल इंजोई किया है अगर आप लोगो वो भी इस अंदर व्यू बन जाता है देखिए इस बनास नदी के बाद अब मौनसुम के टाइम में उद्यपूर में घूमने वाली जो नेक्स्ट लोकेशन है वो है बागेरी का डेम बागेरी का नाका देखिए ये बी कुछ किलोमेटर की डिस्टेंस पे है उद्यपूर से और इस ब अब जाता है तो मैं आपको बता दूँ आपके पास पूरा एक दिन होना चाहिए उसकी वज़े ये है कि आप अमरचंदिय तलाब के बाद देख सकते हैं बागेरी का नाका और और फिर बागेरी के नाके के बाद आप देख सकते हैं बनास नदी जो हम पिछे एक्स्प्लेइन कर चुके हैं तो ये पूरा एक त्रिप बनता है एक दिन का उद्यपूर गुमने वाला जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को करें लाइक